नवस्कार ख़वरों की ख़वर में आपका स्वागत है कॉंग्रेस पार्टी के राहूल गांधी तो ये कहते हैं कि वो नफरत के बाजार में मुहबत की दुकान खोलने आए हैं लेकिन कॉंग्रेसियों की हालत ये है कि वो राजनतिक मर्यादाओं को तार-तार करने में एक भी पल गवाते नहीं है एक नया स्टेट्मेंट आया है कॉंग्रेस के बहुत बड़े दिगज लीडर के दौरा जिसमें परदान मंतरी मूदी की बारे में कहा कि बहुत कम समय बाकी है इनके पास ज्यादा समय नहीं है और इनका जो अंत होगा वो ठीक वैसा ही जैसे हिट्लर और मुसोलनी और फ्रैंकों का हुआ था जिस तरह से फासिस्टों की का अंत होता है उसी तरह से परदान मंतरी मूदी का भी अंत होगा अब मुमे राम बगल में छुरी राहुल गांदी कुछ और कहते हैं और कॉंग्रेसी लेता कुछ और कह रहे हैं यह मत भूलिए कि हिंदुस्तान का एक वर्ग है जब आंदोलन होता है तो कहते हैं मरजा मूदी मरजा मूदी जब आंदोलन होता है तो वो कहते हैं कि जो हिटलर की राह चलेगा वो हिटलर की मौत मरेगा यही इसी तरह का बयान करनाटक के पुर्व मुख्य मंतरी सीधा रमया के द्वारा दिया गया है यह लेतिस्ट है वहाँ चुना होने वाले हैं पुर्दान मंतरी का आना जाना सुरू हो चुका है तो उन्होंने यही बयान दिया कि वो आएंगे लेकिन बहुत कम समय उनके पास है जो हस्र हिटलर और मुसोली का हुआ वही हस्र पुर्दान मंतरी मौदी का होने वाला है क्या खबर आई, क्या कहा उनोने Siddharamaya stated that PM Modi's leadership would last only a few days more he is the Prime Minister let him come we do not have any problem however if he says hundred times that BJP will come to power I will make it clear that will not happen, people will not believe it but what happened to Hitler, for a few days he walked around pompously what became of Mussolini and Franco, he PM Modi will also walk around like this for a few days यह नहीं कहा कि करनाटक आए कोई दिक्कत नहीं हमें लेकिन यह जो धूम धाम से आते हैं इसी तरीके से धूम धाम से Hitler, Mussolini और Franco घूमा करता था क्या अंत हुआ उसका कैसे खत्म हुआ सब कुछ वैसे ही प्रधान मंतरी मोदी के लिए बहुत कम समय बचा हुआ है अब Congress Party इस तरह के बयान देकर क्या साबित करना चाहते है यह मोहबत की दुकान है यह मोहबत की दुकान है के आप किसी के बारे में इस तरह की बाते कहेंगे हिटलर की मौत कैसे हुई हिटलर ने आत्म हत्या की इधर गोली मार के मुसोली कैसे मरा मिरोध्यू ने तलपा तलपा के मारा मुसोली मुसोली की प्रेमिका को सरयाम गोली मारी गई बाड़ी को घसीटा गया पत्थर पर रखा गया और उनके साथ साथ सोलह उसके दोस्तों को भी लोगों ने मार दिया यही कॉंग्रेस पाटी करना चाहा रही है यह डेमोक्रसी है ये महब्बत की दुकान है और ये बयान के बाद कॉंग्रेस पार्टी का कोई लीडर कुछ बोल नी रहा हुआ हुआ है सीधा रमया किस बयान का कंडेमनेशन हर सेंसिबल रीजनेबल रेशनल सक्स को करना चाहिए कहीं आपने सुनी इसके उपर मीडिया में भी नहीं दिखाय जा रहा खबरे छपी हुई है बाइट भी आई हुई है मैं तो सुना देता लेकिन वो अपने करनल में बाचीत कर रहे हैं इसलिए कोई मतलब नहीं है बावाल मचा हुआ है करनाटक के अंदर लेकिन नैशनल मीडिया इस खबर को बकाईदा चुप रखे हुए है और ये कोई पहली बार नहीं है गांदी परिवार के बहुत ही क्लोज सुबत कांशाय अभी हाल में ही उन्होंने एक बयान दिया था या अगनी वीर के उपर इन्होंने एक प्रोटेस्ट और्गनाईज किया था तो उन्होंने कहा था कि जिस तरह से हिटलर ने बकाईदा रिकूरूट्मिंट सुरू किया था आर्मी में युवाओं को बहाल करने के लिए उसी तरीके से प्रधान मंत्री मोदी भी कर रहे हैं और उन्होंने तो उस प्रोटेस्ट के दौरान ये बात बकाईदा डंके की चोट पर कहा कि जो हिटलर की राह चलेगा वो हिटलर की मौत मरेगा वाह! दो दो बार भारती जंता पार्टी बहमतसे सरकार में आई है ये टलर ताना शाह था ये ताना शाह नहीं है यहाँ कोई पॉस्सिसम नहीं है यहां बोलने की आजादी है इसलिए कॉंग्रिस पार्टी के लोग इस तरह की बाते कर भी देते हैं और कोई जेल भी नहीं जाता कोई कारवाई तक नहीं होती अगर फासिज्जम होता यहां पे सरकार दमनकारी होती तो यह बोलने लाइक भी नहीं यह बसते हैं यह कॉंग्रिस पार्टी यह लेफ्टरिबर कबाल यह सेक्ट्रिजम के धंधे बाज लोग शाहिन बाग में छोटे छोटे बच्चों से यह अपील कर वा रहे थे जो हिटलर की राह चलेगा हिटलर की मौत मौरेगा बिना जाने स के दिमोकरसी की मौत हो गई इन बयानों से डिमोकरसी जीवित हो जाएगी यह कॉंग्रिस का क्या कोई आइडलोजिकल लाइन है यह कोई रनीती है कोई प्लैन है को हारने दो मोधी को मुसोर्मी के तरह घसीट-घसीट कर उनकी मौत दी जायए इनकी चाह रहे और कोई पहले बार कोई रोके तब तो एक और लीडर है सेख हुसेन उसने इसी तरह के मंच से वो कह रहा था कि जिस तरीके से कुट्टे की मौत होती है उस तरह से निर्ण मोधी की मौत होगी कोई एक्सल लिया गया जिसको जो मना रहा है मोकी रहा है पाटी को इधर से उधर हॉप करने वाली पाटी हॉपर अलका लामबा कह देती पधाने मंत्री नलाइक है सब से कलमंद आप ही लोग है मली संकर एयर कह देते हैं कि भाई ये नीच वेक्ती है ये किस तरह की सब्दावली है क्या आप इस तरह से पॉलिटिकल अपोनेंट्स को आप एड्रेस करोगे हिटलर ने ये कर दिया हिटलर ने वो कर दिया तो छोटे लीडर्स तो छोटे लीडर्स बड़े बड़े लीडर्स के दौरा ये जब बयान इस तरह के दिये जाते हैं इसका मतलब यह है कि कॉंग्रेस पार्टी पूरी तरीके से frustrated हो चुकी है चुनाओं में आप हरा नहीं सकते तो आप इस तरह के बयान देकर लोगों की भावनाओं को उत्तेजित करना चाहते हो राजनीती में आप एक साथ काम कर रहे हो आमना सामना भी होता आप किस तरीके से और यह कहना पड़ेगा कि इसकी सुरुवात तो सोनिया गांदी ने की थी जब मौत को सौधागर गुजरात के चुनाम उन्होंने कहा था फिर सैंप्रिट्रिडा फिर उसके बाद मलीशंकर आईयर पता नहीं एक के बाद एक लोग सामने आते चले गए और जिसों कत्य की वर्बल डाइरा के सिकार हो गए यह जो वर्बल डाइरिया है कॉंग्रेस लीडर्स का यह बहुत महंगा पड़ेगा क्योंकि देश की जंता इस तरह के सब्दावली का उसे एप्रिसेट नहीं करती राजनिती में गाली गलोच का जो प्रचलन कॉंग्रेस पाटी और यह जो हिटलर मुसोनली और फ्रेंकों से उनकी तुल्ला की जा रही है वो बहुत ही इलोजिकल है और अच्छी राजनिती का परिचायक नहीं है तपसWi और सन्यासी का फरक बताते रहे राहुल गादी मुहब्बत की दुकान नफरत के बाजार इस तरह के ज्मलों का इस्तमाल करते रहें लेकिन जब इस तरह के बयान कॉंग्रस के लीडर्स के तरफ से आते हैं तो गिन आती इस तरह के पॉलिटिकल पाटी से जो पॉलिटिकल अपोनेंट्स के लिए इस तरह के बातें कहने में फक्र महसूस करते हैं आप दिखतरी कैप्टल टीवी हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद झाल